हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Open4Profit में। और दोस्तों आज का ये जो सेशन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसके अंदर हम ALTCOINS की रैली के ऊपर कुछ चीज़ें कवर करेंगे कि ये जो रैली है ये अभी क्या कुछ आगे बढ़ सकती है, कब तक बढ़ सकती है और इसका फ़ायदा किस हिसाब से उठाना है, ठीक है। क्योंकि सबसे ज़्यादा जो पैसा है वो ALTCOINS के अंदर ही है। बीटीसी एक अभी अच्छा खासा मुकाम पे चले गया है, जहाँ पे हर किसी की बस की बात नहीं है कि भाई हम कुछ बाय कर लें उसको होल्ड करें, ठीक है, क्योंकि वो थोड़ा एक स्टेबलाइज रेंज के अंदर चल रहा है। तो एज ए ट्रेडर आपका काम ये है कि मार्केट से जितना हो सके पैसा बनाओ, ओके। और अभी आप खुद देख रहे होगे कि जो ALTCOINS हम लोग शेयर कर रहे हैं अच्छा खासा मुनाफा दे रहा है और ये सारे एब्सोल्युटली फ्री है, कोई प्रीमियम नहीं है, कोई पैसा नहीं देना है। कोई भी अगर आपको हमारा नाम लेके या Open4Profit कह के कि भाई अलग से कुछ पैसा दे दो, आपको अलग से कुछ चीज़ें बताएंगे, तो वो एब्सोल्युटली फेक है, स्कैम है, ठीक है। तो ऐसा बहुत सारे लोग करते हैं, कोशिश करते हैं उनको रोकने के लिए, लेकिन फिर भी वो लोग बाज नहीं आते हैं, ठीक है। और इस सेशन को आगे कंटिन्यू करूं उससे पहले आप लोग को ये कहूँगा कि हमारा टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लीजिए, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसी लिंक पे क्लिक करके आप ज्वाइन कर लेना, या आप टेलीग्राम में डायरेक्टली जाते हैं तो Open4Profit का स्पेलिंग करेक्ट लिखना। बहुत सारे डुप्लीकेट्स भी आ गए हैं, वो Open4Profit के नाम में स्पेलिंग में छेड़छाड़ करते हैं ताकि आप लोग कंफ्यूज हो जाओ, उसमें फंस जाओ, ठीक है। तो अलग-अलग चालें चल रहे हैं, थोड़ा सा आप लोग का एक दो मिनट का वक्त ले रहा हूँ, बट ये बहुत ज़रूरी है ताकि आप लोग अवेयर रहो ये सारी चीज़ों से। पहले क्या होता था कि वीडियो के नीचे कमेंट्स डालते थे, अभी भी कमेंट्स आते हैं, लेकिन अब सब लोग होशियार हो गए हैं, पता है ये सारे फेक है, ठीक है। उसके बाद से क्या कर रहे हैं, ये टेलीग्राम के ऊपर जा रहे हैं, ठीक है, फेक चैनल्स बना रहे हैं, ठीक है। अब उसकी भी अवेयरनेस आ गई है, तब वहाँ पे भी दाल नहीं गल रही है, तो आप कुछ नए तरीके यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। इसलिए कह रहा हूँ कि टेलीग्राम का जो है उसको अच्छे से ज्वाइन कर लीजिए, करेक्ट स्पेलिंग डालिए, और मेरी तरफ से कभी आपको पहला मैसेज नहीं आएगा कि भैया ऐसा करो वैसा करो, ठीक है। तो उस पर हमेशा फोकस करना, ध्यान देना। ट्विटर पे फॉलो कीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, फेसबुक पे फॉलो कीजिए और यूट्यूब के ऊपर। नेक्स्ट एक और इम्पॉर्टेंट बात के ऊपर आते हैं जो मैंने टेलीग्राम पे शेयर किया था कि कुछ यूट्यूबर्स हैं जिनके पच्चीस हज़ार सब्सक्राइबर्स हैं और टेलीग्राम चैनल वगैरह भी है, उनको हमारी ये फ्री सर्विस राज नहीं आ रही है, मतलब कि प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। उनके प्रीमियम चैनल्स हैं, वहाँ पे अब लोग नहीं आ रहे हैं क्योंकि भाई फ्री में सब कुछ मिल रहा है, अच्छा खासा PROFIT मिल रहा है, तो प्रीमियम में क्यों पैसा बर्बाद करना। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि जो लोग प्रीमियम चला रहे हैं और इतना अच्छा अगर PROFIT निकल रहा है तो भैया प्रीमियम चलाने की ज़रूरत क्या है। आप दस दिन ट्रेड करो, आप अंबानी बन जाओगे, ठीक है।
तो ऐसा नहीं होता है। उनका कमाने का ज़रिया सिर्फ यही रहता है कि लोग आएँ, प्रीमियम में जुड़े, एक पैसा मिल जाए, उसके बाद से जो कॉल्स वगैरह देते हैं पहले एंट्री लेते हैं, उसमें से दो चार परसेंट लेके बैग खाली करके निकल जाए, ठीक है। तो हमें ऐसा नहीं करना है, ठीक है। हमें पता नहीं कि मार्केट का नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है। हम चार्ट्स को देखते हैं, एनालिसिस करते हैं और अंदाज़ा लगाते हैं कि मार्केट में अब इसकी नेक्स्ट मूव क्या हो सकती है, ठीक है। एक पुख्ता एनालिसिस निकालते हैं, वो आप लोग के साथ शेयर किया जाता है कि ऐसा हो सकता है एज पर द चार्ट्स, और इसके साथ कुछ फंडामेंटल्स भी जुड़े हैं, कुछ न्यूज़ भी जुड़ी हुई हैं, तो ये अच्छा खासा ऊपर कर सकता है, ठीक है। This is how trading works, okay. ऐसा नहीं है कि मैंने कह दिया कि यार बीटीसी अभी साठ हज़ार जाएगा तो पत्थर की लकीर हो गई वहाँ तक चले जाएगा, नहीं। अगर हाँ ऐसा होता तो मैं प्रीमियम चालू करता, बट ऐसा नहीं है, ओके। डेट्स वाई ये फ्री सर्विस है, एनालिसिस बनाई जाती है, आपको शेयर किया जाता है ताकि आप लोग अच्छा खासा इसमें मुनाफा कमा सकें, ओके। और अभी तक जो भी हमने कॉल्स दिए हैं अच्छा खासा मुनाफा दिया है। ऑफकोर्स कुछ कॉल्स के अंदर प्राइस पाँच या सात परसेंट ऊपर जाता है, उसके बाद से नीचे आ जाता है। ऐसे हम बात करते हैं सैंड की बात करते हैं, लीना की बात करते हैं, ओके। तो प्राइस ऊपर गया था पाँच छः परसेंट, फिर थोड़ा सा नीचे आ गया। नीचे इसलिए आया क्योंकि बीटीसी और इथीरियम का जो प्राइस था वो डगमगाने लगा। तो वी ऑल नो कि सारे ऑल्ट फिर थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं। अब कल की हम बात करते हैं, सैंड नीचे आया फिफ्टी थ्री हंड्रेड के आसपास आया, वहाँ से अब इसका एक अच्छा खासा ऊपर की तरफ रैली गई और ये गया लमसम कह सकते हैं तेईस परसेंट के इसमें मुनाफा है। इंजन कॉइन जो थोड़ा नीचे चल रहा था, आज उसके अंदर आप कह सकते हैं कि तीस से पैंतीस परसेंट का उछाल है और ज़्यादा उसके अंदर उछाल आएगा। लीना जो है अभी तक एकदम नीचे की तरफ है, अच्छा खासा सपोर्ट पे है, उसके अंदर भी अच्छा खासा आपको मुनाफा मिलेगा क्योंकि ये सारे जो कॉइन्स हैं इनके साथ अच्छी खासी न्यूज़ जुड़ी है, ओके। तो इसके लिए पूरी कोशिश रहती है कि आपको बेस्ट टू बेस्ट सर्विस दी जाए फ्री में, ठीक है। और यही चीज़ इन लोगों को रास नहीं आ रही है, ओके। तो अलग-अलग मैसेज आते हैं कि भैया हम ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, नाम ख़राब करेंगे, ये करेंगे, हमको इतना इथीरियम दे दो, बीटीसी दे दो, नहीं तो ऐसा नहीं तो वैसा, ठीक है। मैं तो एक ही चीज़ कहूँगा कि भैया जो उखाड़ना है उखाड़ लो, ठीक है, क्योंकि लोगों को पता है कि मैं क्या सर्विस दे रहा हूँ, किस हिसाब से देता हूँ, उनको पता है, ठीक है। और मैं उसी हिसाब से करूँगा, फ्री सर्विस चलती रहेगी और आपका प्रीमियम चले या ना चले उससे मुझे कुछ नहीं लेना देना है, ठीक है। तो फिलहाल मैं अभी इन लोगों का नाम नहीं ले रहा हूँ, ओके, और ज़रूरत पड़ेगी तो नाम ज़रूर लूँगा, ओके। और स्क्रीनशॉट्स निकाल के रखें, वो सारे चीज़ें शेयर कर दूँगा, ओके। और ये बहुत सारे ये सब भी चला रहे हैं ये लोग, कुछ फंड मैनेजमेंट का भी काम चला रहे हैं जिसके अंदर आप उनको एक बीटीसी दोगे, उसमें से वो लोग कुछ ट्रेडिंग करेंगे और प्रॉफिट का फिफ्टी परसेंट आपको, फिफ्टी परसेंट उनको। तो कोई ट्रेडिंग वगैरह कुछ नहीं होती है, ये सिर्फ मनी रोटेशन करते हैं, ठीक है। दस बारह लोग मिल गए, उसमें से बोलेंगे कि हाँ यहाँ प्रॉफिट हुआ, मनी को रोटेट कर रहे हैं, इस तरह से काम होते हैं, तो उसमें मत पड़ो।
पैसे कमाने का ट्रेडिंग में सिर्फ एक ही तरीका है, ट्रेडिंग करके, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। तो वापस से इन सब चीज़ों के ऊपर अब ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, टाइम ख़राब नहीं करूँगा, बस इतना ही आप लोग को बताना था कि कुछ भी अगर इश्यू होता है, प्रॉब्लम होता है, डायरेक्टली मुझसे चैट करके आप पूछ सकते हैं, ठीक है। और ये सब आलतू फालतू जो लोग हैं, ठीक है, उनके चक्कर में ना पड़ें और प्रीमियम से बचें, यही मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा, ठीक है। अब इस सेशन के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ वो ये है कि ऑल्ट्स की जो रैली है वो और कितनी अच्छी चल सकती है, क्योंकि मार्केट में सबसे ज़्यादा जो पैसा है वो ऑल्ट्स के अंदर है राइट नाउ. और ऑल्ट्स का जो बुल रन चलता है उसकी जो कमाई है बीटीसी के बुल रन से भी ज़बरदस्त होती है, क्योंकि बीटीसी का जो प्राइस है एक लेवल पे आ चुका है, साठ हज़ार के आसपास आ चुका है, ओके। अब यहाँ पे हर किसी की बस की बात नहीं होती कि हम इसको बाय करें या इसको होल्ड करें कि कब ये ऊपर जाएगा कब नीचे जाएगा, क्योंकि प्राइस जितना ऊपर जाएगा परसेंटेज ऑफ मूवमेंट जो होगा वो उतना ही कम होगा, ओके। तो उसके अंदर उस लेवल पे आप उतना नहीं कमा सकते हैं, ठीक है। हाँ, उसको अपने होल्ड करके रखा है और चार पाँच महीने के बाद अगर प्राइस ऊपर गया तो आपको अच्छा खासा PROFIT मिल सकता है, ठीक है। But we as a trader हमको क्विक PROFIT चाहिए, अच्छा खासा मुनाफा चाहिए, तो वो आप और हमको मिल सकता है सिर्फ ALTCOINS की ट्रेडिंग के अंदर, या नए जो भी है आइडियोज़ हैं उसके ऊपर आपको मिल सकता है, और कुछ पूल्स हैं, स्टेकिंग है, इन सब चीज़ों के ऊपर आपको अच्छा खासा PROFIT मिल सकता है। अब मैं सीधा आपको चार्ट्स पे लेके चलता हूँ और हम बात करते हैं यहाँ पे ALTCOINS की रैली की, ओके। यहाँ पे ये जो आप चार्ट देख रहे हैं, ओके, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूँ। ये जानना आप लोग के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप थोड़ा सा निश्चिंत होकर ऑल्ट्स के अंदर एंट्री ले सकते हैं और ये समझ सकते हैं कि ऑल्ट की जो सेकेंड वेव है यहाँ से अच्छी खासी जा सकती है। ये जो चार्ट है आपके सामने ये बीटीसी डोमिनेंस का है, ओके। अब यहाँ पे देख सकते हैं 2000 ये कह सकते हैं 14 से लेके अभी तक एज ऑन टाइम है। और यहाँ पे शुरुआत में जब से मार्केट के अंदर बीटीसी था तो बीटीसी का बोलबाला था, तो इसकी जो डोमिनेंस थी 98-99% के आसपास थी, ठीक है। उसके बाद से 2017 के आसपास जब ALTCOIN की शुरुआत हुई, इथीरियम आया, लाइट कॉइन थे और सारे जो कॉइन्स आए, तो उसके बाद उसने क्या किया, जो मार्केट था ALTCOINS ने उसको धीरे धीरे कैप्चर किया, ओके। और यहाँ से आप ये देख सकते हैं कि बीटीसी की डोमिनेंस जब भी गिरी है, ओके, तब ऑल्ट्स के अंदर अच्छी खासी रैली आई है, ऑल्ट्स ने अच्छा खासा पैसा कमा के दिया है। बीटीसी की जो डोमिनेंस है उसको जो एक बॉटम सपोर्ट मिला है वो 49% से 52% के आसपास मिला है, ओके। और यहाँ से जब ये ऊपर गया है तो 65 और उसके आसपास गया। तो जब बीटीसी की डोमिनेंस यहाँ पे बढ़ी है, ALTCOINS लाल निशान के अंदर हुए हैं, उनकी रैली खत्म हो गई है। और जब बीटीसी की डोमिनेंस नीचे आई है तो ऑल्ट्स की रैली हुई है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं चैन से, ओके। बीटीसी की जो डोमिनेंस है 71 के आसपास थी, ओके। उसके बाद इसकी डोमिनेंस नीचे की तरफ आई और उसके बाद से आप और हम जानते हैं कि ALTCOINS ने 200%, 3000%, मैं वज़ीर एक्स की बात करता हूँ फरवरी मंथ से एज ऑन डेट तक जिसने एक हाई बनाया था या पहला जो हाई गया था इसका सात हज़ार परसेंट का मुनाफा। मार्च मंथ से जो एक हाई हम पकड़ते हैं, जो मैक्स हाई बनाया था, लमसम 2500 परसेंट का हाई बनाया था वज़ीरएक्स ने। इसके अलावा ऐसे बहुत सारे कॉइन्स हैं जो अच्छा खासा मुनाफा दे रहे हैं। हम टी के ओ की बात करते हैं जो बाइनेंस के लॉन्च पैड पे कल ही लिस्ट हुआ था, ओके, और जिनको मिला था, जिन्होंने बी एन बी जो था वो उसमें स्टेक में डाला हुआ था, तो उसके बाद जिसको जो अलॉट हुआ तो उसमें जो ग्रोथ हुई थी लमसम कह सकते हैं तीन हज़ार परसेंट का सीधा मुनाफा मिला। लोगों के नौ डॉलर जो थे वो पाँच सौ डॉलर के ऊपर हो गए, हज़ार डॉलर हो गया, इस हिसाब से हुआ। ओके, यहाँ पे जो है एक रेजिस्टेंस था, ओके, आप देख सकते हैं बीटीसी की डोमिनेंस को जो अभी एक सपोर्ट की तरह काम करेगा। तो यहाँ पे जो कैंडल है ये वीकली चार्ट है, इसने 56 का जो एक सपोर्ट था, ओके, इसको ब्रेक किया है। ओके, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि बीटीसी की जो डोमिनेंस है वो वापस से गिर के 52 के आसपास आ सकती है या 53 के आसपास आ सकती है। तो जब ये गिरेगा तब क्या होगा, ऑल्ट कॉइन जो है उनकी रैली और अच्छी खासी ऊपर जाएगी, अच्छा खासा आपको यहाँ पे मुनाफा मिलेगा। क्योंकि अभी आप सोच रहे होगे कि बीटीसी की प्राइस में तो मूवमेंट आ क्यों नहीं रही है, इसलिए नहीं आ रही है क्योंकि सारा जो पैसा है वो वहाँ से निकल के alt coins के अंदर जा रहा है, क्योंकि alt coins में लोगों को PROFIT मिल रहा है। एक जो इन्वेस्टर होता है, जो ट्रेडर होता है, उसके दिमाग में यही रहता है कि जो पैसा है उससे PROFIT तो मिले। और बीटीसी की हम बात करते हैं तो साठ हज़ार पे बार बार रिजेक्शन मिल रहा है, तो लोगों में थोड़ी सी घबराहट है कि भाई ये ऊपर जाएगा नहीं जाएगा, हम हाई पे फंस तो ना जाएं, इससे अच्छा है हम ऑल्ट्स के अंदर ट्रेड क्यों ना करें। Okay, so that's why alt coins की जो रैली है मेरे हिसाब से बहुत अच्छी खासी और जा सकती है, and that and this could be the final rally for altcoins. और बीटीसी की डोमिनेंस से अगर 53 के आसपास आ जाती है उस समय आपको हमको थोड़ा सा चौंकाना हो जाना चाहिए कि अब जो है ऑल्ट कॉइन की रैली जो है वो ख़त्म हो सकती है। ठीक है, क्योंकि 52 पे अच्छा खासा एक सपोर्ट है और बीटीसी की जो डोमिनेंस है उसके लिए, और उसके बाद 49 के आसपास। ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा 53 तक आ सकता है, उसके बाद 49 के आसपास आ सकता है, और उसके बाद से बीटीसी की डोमिनेंस बढ़ सकती है और ऑल्ट्स का रैली ख़त्म हो सकती है। ठीक है, तो अभी हमारे पास एक फाइनल गोल्डन चांस है ऑल्ट्स के अंदर पैसा कमाने का। उसी तरह अगर मैं alt coins की आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे चार्ट दिखाता हूँ, ओके, ये बीटीसी का नहीं है, ये सिर्फ alt coins की डोमिनेंस है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रीवियस जो रेजिस्टेंस था जो 12.23% के आसपास था alt coins की जो डोमिनेंस थी, इसका यहाँ पे सीधा ब्रेकआउट हुआ है और अच्छा खासा ऊपर की तरफ चल रहा है। ठीक है, तो यही जो ब्रेकआउट होता है that is very important कि यहाँ से जो है ऑल alt coins की जो रैली है इसमें अच्छी खासी बुलिश मोमेंटम है जो इसको ऊपर लेके जा रही है। और अगर मैं इंडिकेटर यूज़ करता हूँ कि और कितना ऊपर जा सकता है, तो आप और हम उम्मीद कर सकते हैं कि 15% के आसपास इसमें और तेज़ी आ सकती है alt coins की जो डोमिनेंस है। ठीक है, that means जो alt coins हैं अच्छा खासा ऊपर जा सकते हैं। ठीक है, तो I hope आप लोग को अब ये थोड़ा मायने बैठ गया होगा कि alt coins के अंदर अब अच्छा खासा आपको हमको मुनाफा कमाना है, ठीक है। अब मैं कुछ alt coins हैं वो आप लोग के साथ मैं शेयर करता हूँ, ओके। सबसे पहला जो कॉइन है इंजन कॉइन। इंजन कॉइन की काफ़ी अच्छी खासी न्यूज़ आ रही है। ट्विटर के ऊपर भी कहा था कि इंजन का जो इंजन है वो अब स्टार्ट हो चुका है और इसकी काफ़ी अच्छी खासी पॉजिटिव न्यूज़ है। टेलीग्राम पे मैंने अभी जस्ट आपको एक सिग्नल भी दिया हुआ है और उसके बाद से इसकी प्राइस में अच्छी खासी तेज़ी है और ये ऊपर की तरफ जाएगा। क्यों जाएगा वो आगे मैं बताता हूँ। उसके बाद मैं आपको एक और कॉइन सजेस्ट कर रहा हूँ आज, ये है ओजीएन। ओजीएन जो है ये भी अच्छा खासा ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है, ये भी आप नोट कर लो। सिक्सटी टू हंड्रेड से अच्छा खासा ये ऊपर जाएगा और आज आठ तारीख है, नौ तारीख में और इसके अंदर बूम आ सकता है ये सारे कॉइन्स के अंदर। नेक्स्ट कॉइन मैं आपको वन इंच बोलूँगा और वन इंच जो बहुत दिनों से लोग परेशान थे कि सर वन इंच जो बताया अभी तक ऊपर उछला नहीं है, अब देख लो इसकी उछाल कैसी है। तो ट्रेडिंग के अंदर पेशेंस की बहुत ज़रूरी है। ये सारे कॉल्स जो मैं आपको बता रहा हूँ that is for spot trading. मैं फ्यूचर्स में आप लोग को नहीं बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि फ्यूचर्स में मार्केट फ्लक्चुएट होता है और कितना ही मैं कहता हूँ लोग twenty five x thirty x ये सब सब यूज़ करते हैं, क्रॉस मार्जिन वगैरह यूज़ करते हैं। आप जब क्रॉस मार्जिन यूज़ करते हैं इंस्टेड ऑफ आइसोलेटेड तो क्या रहता है कि आपको लगता है कि आप सेफ जोन में हो, लेकिन बैक साइड से आपकी जो बची कुची जो पूंजी है फंड, उसमें से मार्जिन वो यूज़ करता रहता है, बैलेंस करता रहता है, ठीक है। तो आपका जो मेन एक जो कहते हैं ना थैला, वो खाली होते रहता है, आपको पता नहीं चलता है, ओके। तो इसलिए मेरे हिसाब से क्रॉस मार्जिन मत करो। हाँ, ऊपर जाता है तो ऐसा लगता है कि क्रॉस मार्जिन से बहुत अच्छा खासा PROFIT होता है, बट हमेशा पहला ये ट्राई करो कि अपने लॉस को बचाना है कैसे, ओके। तो वन इंच जो कॉइन है ये भी अच्छा है, इसके अंदर भी आप एंट्री ले सकते हैं क्योंकि कल के दिन मैं सोच रहा हूँ इसमें और अच्छा खासा उछाल आएगा। नेक्स्ट कॉइन मैं मैटिक की बात करता हूँ क्योंकि मैटिक का जो एक सेल प्रेशर था वो ऑलरेडी यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। अब यहाँ पे एक बाय प्रेशर आ चुका है और इसका प्राइस अच्छा खासा वापस ऊपर जा सकता है। मैटिक की बहुत सारी यानी कि पॉलीगन की बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और इससे पहले हमने इजी कॉल जो शेयर किया था, इजी बीटीसी का था, वो भी अच्छा खासा ऊपर की तरफ गया था। फिर सभी कॉइन के साथ थोड़ा सा ये नीचे आ गया था और मेरे ख्याल से फिफ्टी थ्री हंड्रेड के आसपास आ गया था शायद ये। अब वापस से आप देखो कल रात को वो बॉटम था। थोड़े लोग बोल रहे थे कि सर ये तो नीचे आ गया है, नीचे नहीं आया, आपको इसको होल्ड करना है अच्छे PROFIT को। इन डॉलर की बात करता हूँ तो मेरे हिसाब से पैंतालीस डॉलर से ऊपर हम इसका टारगेट पकड़ते हैं। हो सकता है इसको थोड़ा सा होल्ड करना पड़े, लेकिन कल से वापस से देख रहा हूँ तो यहाँ पे बीस परसेंट की वापस से छलांग लग चुकी है, ओके। सिक्सटी वन हंड्रेड के आसपास ये वापस से आ गया था, ओके। तो इसका एक जो मेन सपोर्ट है मेरे हिसाब से सेवेंटी वन हंड्रेड के आसपास इसका एक सपोर्ट है इजी बीटीसी का, तो इसको आपको ऊपर नज़र रखना है। तो फिलहाल जो मेन इंपॉर्टेंट कॉइन्स हैं जो इस हफ्ते के लिए है, ये आप इंजन कॉइन पकड़ लीजिए, ओजियन पकड़ लीजिए, वन इंच पकड़ लीजिए, मैटिक पकड़ लीजिए। अब नौ तारीख को क्या हो सकता है कि ये सारे जो कॉइन्स हैं, ठीक है, जिसमें अच्छे से उछाल आ रही है, ये कॉइन बेस के ऊपर इनकी लिस्टिंग है, ओके, इनकी ट्रेडिंग स्टार्ट हो सकती है। Starting today Wednesday seventh April, one inch engine N K N O G N into Coinbase pro account, मतलब आप इसमें कॉइन बेस प्रो अकाउंट में डिपॉजिट कर लो और 9 अप्रैल के आसपास इसकी यहाँ पे ट्रेडिंग स्टार्ट होगी, ठीक है। तो ये काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है और जब इसकी ट्रेडिंग स्टार्ट होगी तो प्राइस अच्छा खासा ऊपर जाएगा और आप इसमें से अच्छा खासा मुनाफा निकाल के निकल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बीटीसी और इथेरियम की बात करते हैं तो आपको यही कहूँगा कि भाई बीटीसी और इथेरियम जो है थोड़ा सा एक रेंज बाउंड के अंदर चल रहा है, कमज़ोर नहीं हुए हैं, ठीक है, एक रेंज बाउंड के अंदर चल रहा है। क्यों चल रहा है? क्योंकि सारा जो पैसा है वो अभी alt coins के बाज़ार में घूम रहा है, लोगों को वहाँ से PROFIT मिल रहा है, दैट्स द रीज़न. और इसी वजह से बीटीसी की जो डोमिनेंस है धीरे धीरे नीचे आ रही है और ALTCOINS की जो डोमिनेंस है वो बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो ALTCOINS की जो रैली है, this could be the final altcoin rally जिसके अंदर आप अच्छा खासा कमा लो, ओके। क्योंकि बीटीसी वी ऑल नो इसकी जो प्राइस है हम 70-90 के आसपास देख रहे हैं, ओके। तो अगर वहाँ तक जब जाएगा उस समय सारे ALTCOINS जो हैं वो लड़खड़ा जाएंगे। तो बेटर है PROFIT निकालते रहो और जो अच्छे ALTCOINS हैं उनको होल्ड करना, बाकी किसी ALTCOINS को होल्ड नहीं करना है, उसमें से बस PROFIT बुक करके आप यूएसडी में रहो या बीटीसी के अंदर रहो, ठीक है। तो इस सेशन के अंदर बस दोस्तों इतना ही था। वीडियो पसंद आई होगी, एनालिसिस पसंद आई होगी, बातें पसंद आई होंगी, कॉइन्स जो बताता हूँ कहीं ना कहीं आपको मदद कर रही है, PROFIT दे रही है, तो प्लीज प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ठोक देना। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन हैं आप लोग से मिस ना हो। अभी तक के लिए बस इतना ही, जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए take care and have a great day.